Hello everyone, welcome back to my channel. हमारी ये video CCS university university BEd second year form से संबंधित है। इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि जब आप अपना फॉर्म फिल करके कंप्लीट कर लेते हैं और फिर आप कॉलेज में सबमिट करने जाते हैं तो आपको साथ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात आपको ये बताई जाएगी कि जब अपन अपना फॉर्म फिल कर लेते हैं, वो किसी वजह से इनकम्प्लीट रह जाता है, या आपने अभी तक फ़ी पे नहीं की है, या आपने प्रिंट आउट नहीं निकाला है, या फिर आप अपने फॉर्म को देखना चाहते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करेंगे, या फिर आप फॉर्म सबमिट कर चुके हैं, अब अपने फॉर्म का स्टेटस देखना चाहते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आप CCS UNIVERSITY की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पर जाने के बाद आपके पास ये वाला इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर एग्जामिनेशन पोर्टल शो हो रहा है, यहाँ आपको क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करने के बाद देखिए जो आपको ये नीचे जो तीन लाइन दिखाई दे रही हैं, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो आपके पास कई सारे ऑप्शंस यहाँ पर आ गए हैं। तो पहला ऑप्शन है फिल न्यू फॉर्म, दूसरा है find view print pay form और तीसरा है Form status। ये सारे आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो देखिए ये वाला तो आपको बताया जा चुका है। अब हम ये वाला देखते हैं। इसमें आपको अगर अपना फॉर्म ढूंढना है, अपना फॉर्म देखना है, उसका प्रिंट आउट लेना है, या अभी तक आपने फ़ीस सबमिट नहीं की है वो करना है, तो हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर आपने फॉर्म सबमिट कर दिया है तो आप Form status पर क्लिक करेंगे कि आपके फॉर्म का स्टेटस क्या है, वो एक्सेप्टेड है, रिजेक्टेड है, वो सब आपको इसमें शो हो जाएगा। लेकिन ये शो आपको आफ्टर द लास्ट डेट होगा। ओके, तो चलिए सबसे पहले हम फाइंड देख लेते हैं। आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको देखिए कई सारे ऑप्शंस यहाँ पर भी दिए हैं। तो आपको 2019 नहीं है तो आपका क्या रहेगा, 2020-21 का। आपको अपना फॉर्म reprint करना है, आप गलती से उसको reprint करना भूल गए हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे reprint form। Reprint form पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना फॉर्म नंबर डाल देना है और यहाँ पर आपको कैप्चा डाल देना है, जो ये कैप्चा आपको शो हो रहा है। इन केस आप अपना फॉर्म नंबर ही आपके पास नहीं है, क्योंकि आप आपके पास अपना आपका फॉर्म ही नहीं है जो आपने फिल किया, तो आप यहाँ क्लिक करेंगे अपना फॉर्म नंबर जाने। यहाँ पे क्लिक करने के बाद तो देखिए यहाँ आपको आपके कॉलेज का ने ऑप्शन नेम, यहाँ पर कोर्स, जेंडर, कैंडिडेट नेम और कैप्चा। जब यहाँ पर आप सर्च कर देंगे तो आपको आपका फॉर्म नंबर मिल जाएगा। वो फॉर्म नंबर मिलने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आके दोबारा यहाँ आके फिल कर देंगे तो आपका जो आपने फॉर्म फिल किया है वो पूरा ओपन हो जाएगा और आप उसको reprint कर लें, या आपने फ़ी पे नहीं किया तो फ़ी पे कर लें, जो भी कंडीशन है वो आप इसमें कर सकते हैं। तीसरा हम देख लेते हैं।
और इन केस आपका फॉर्म पेमेंट नहीं हुआ है तो देखिए ये ऑप्शन तो आप पे नहीं कर सकते, यहाँ से सिर्फ आप अपना फॉर्म reprint कर सकते हैं। अगर आपने पे नहीं किया है तो आपको यहाँ से पेमेंट करना है फॉर्म पेमेंट पर क्लिक करके। तो हम देख लेते हैं किस तरह से करेंगे। हम फॉर्म पेमेंट पर क्लिक करेंगे, सेम यहाँ पर आप अपना फॉर्म नंबर डालेंगे। फॉर्म नंबर भूल गए हैं तो जो आपको अभी प्रोसेस बताई थी आप वहाँ पर देख लेंगे। फॉर्म यहाँ पर फॉर्म नंबर डालेंगे, यहाँ पर आप कैप्चा डालेंगे, आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा सर्च करने के बाद और आप वहाँ पर अपनी फ़ी सबमिट कर देंगे। अगला ऑप्शन क्या देखना था आपको, इसी तरह से अगर आपको पेमेंट रिसिप्ट देखनी है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे, आपको पेमेंट स्टेटस देखना है कि आपका पेमेंट हुआ है नहीं हुआ है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। मैं आपको दोनों ऑप्शन शो कर देती हूँ। देखिए यहाँ क्लिक करने के बाद सेम आपको सारी प्रोसेस में अपना फॉर्म नंबर और कैप्चा फिल करना है, उसके बाद आगे की प्रोसेस अपने आप हो जाएगी। सेम इसी तरह से पेमेंट स्टेटस पर जब आप क्लिक करेंगे आपको फॉर्म नंबर फिल करना है, कैप्चा फिल करना है और आपकी प्रोसेस आगे की सेम हो जाएगी। तो देखिए reprint form जब आप यहाँ पर क्लिक करते हैं, एक बार मैं आपको फिर से समझा देती हूँ। अगर आप अपना फॉर्म नंबर भूल गए हैं तो आप यहाँ क्लिक करेंगे अपना फॉर्म नंबर जाने। मैं आपको दोबारा ये बता रही हूँ, फॉर्म नंबर जाने। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके पास आपके कॉलेज का सिलेक्ट ऑप्शन आएगा, इसमें आपको अपना कॉलेज सिलेक्ट करना है, देन कोर्स जो कि BEd second year, gender, candidate name, captcha और फिर आपको आपका फॉर्म नंबर मिल जाएगा। फिर जो भी प्रोसेस है जहाँ पर सब सब हर जगह आपको अपना फॉर्म नंबर डालना है, आप अपना फॉर्म नंबर फिल करके अपना पेमेंट स्टेटस चेक कर सकते हैं, पेमेंट रिसिप्ट चेक कर सकते हैं, ये सब आप इसमें कर सकते हैं। अब आगे देखिए, अब हम देख लेते हैं Form स्टेटस। अगर आपको Form स्टेटस चेक करना है कि आपका फॉर्म सबमिट हुआ है, एक्सेप्ट हुआ है, ये सब आफ्टर लास्ट डेट होगा, तो Form स्टेटस अभी भी आप चेक कर सकते हैं कि सबमिटेड है, रिजेक्टेड है। तो किस तरह से करेंगे आप, तो आप ये जो Form स्टेटस वाला ऑप्शन आपको दिया हुआ है आप यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद सेम वही प्रोसेस होगी, आपको अपना फॉर्म नंबर डालना है, कैप्चा फिल करना है और आपका फॉर्म का स्टेटस आ जाएगा। तो हर जगह सेम प्रोसेस होगी और फॉर्म नंबर कैसे फाइंड आउट करना है वो आपको बता दिया गया है। अब हम दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये देख लेते हैं कि हमें जब फॉर्म सबमिट करने जाएंगे तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। तो हम देख लेते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स। तो देखिए आपको टेंथ की मार्कशीट, टेंथ की मार्कशीट लेकर जानी है, Tenth marksheet, twelfth marksheet. और देखिए ये मार्कशीट आप ओरिजिनल नहीं भी लेके जाएंगे तो चलेगा, आपको इनकी फ़ोटो कॉपीज़ लेकर जाना है क्योंकि फ़ोटो कॉपीज़ ही आपकी वहाँ पर सबमिट होगी। Tenth marksheet, twelfth marksheet, graduation की मार्कशीट, आप तीनों ईयर की ग्रेजुएशन की मार्कशीट लेकर जाएंगे। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन भी किया है तो पोस्ट ग्रेजुएशन की मार्कशीट लेकर जाएंगे। आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी आप लेकर जाएंगे, आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी, और साथ में अपने आप तीन फ़ोटोज़, अपने तीन फ़ोटोज़ लेकर जाएंगे आप। और, और आप अपना माइग्रेशन सर्टिफिकेट ले जाएंगे। माइग्रेशन सर्टिफिकेट अगर आप अलग यूनिवर्सिटी से हैं उसकी फ़ोटोकॉपी आपको लेकर जानी है। इतने डॉक्यूमेंट्स आपके लिए सफिशिएंट रहेंगे ये सारे डॉक्यूमेंट्स। और हाँ, आप अपना एक डॉक्यूमेंट और लेकर जाएंगे जो कि है जाति प्रमाण पत्र। तो देखिए ये सारे डॉक्यूमेंट्स ज़रूरी नहीं है कि सभी कॉलेज इनको, अ, सबमिट करता है। कुछ कॉलेजेस में कम डॉक्यूमेंट सबमिट होते हैं, कुछ कॉलेजेस में ज़्यादा डॉक्यूमेंट सबमिट होते हैं। तो फिर ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन आप अपने ये डॉक्यूमेंट्स इन, इनकी एक एक कॉपी या दो दो कॉपी आप ज़रूर लेकर जाएं, ताकि आपको फिर वहाँ जाने के बाद प्रॉब्लम ना हो कि आपसे कुछ और मांग लिया जाए और आप वो लेकर ना गए हों। तो ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.